Hello, welcome to Ken Studies. जैसा कि आ, पिछले वीडियो में आज हम बता चुके हैं कि आपका कॉल लेटर आ गया है, तो जिन लोगों ने अपना मेल आ, जो है वो उसको चेक करें। आपका जो आपका स्टूडेंट कॉपी, ये जैसे स्टूडेंट कॉपी है तो ये आ चुका है। इसमें हम डिटेल्ड जो इन्फॉर्मेशन है, इंस्ट्रक्शंस है, उसके बारे में हम एक्सप्लेन करेंगे। और ये है कि अब आपको क्या करना है। अब देखो, अब जब डेट आपका आ गया है, अब 20 डेज आपके पास हैं, तो उसमें से आप अपने को पुश करो। देखो, जो भी है फेस्टिवल, जैसे बीच में अभी होली आ रही है तो ऑब्वियसली होली के बाद आपको टाइम मिल रहा है, लेकिन अपना जब प्रॉपर फोकस आप करते हो, जब अपना आप प्रॉपर तरीका से किसी गोल के प्रति रहते हो, तो होली दिवाली कोई मायने नहीं रखता है। जब आप खुश होते हो या अचीवमेंट प्राप्त करते हो, कोई चीज गेन करते हो, तो उस दिन ही आपका होली और दिवाली है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अब आप जो भी है, जिनको भी देखो, जिस भी इवेंट में आपको प्रॉब्लम लग रहा है, जिस भी इवेंट में लग रहा है कि यस हमें 100 मीटर में प्रॉब्लम है, 100 मीटर में प्रॉब्लम है तो 100 मीटर को फोकस करो, 800 मीटर में प्रॉब्लम है उसको फोकस करो। जो भी है देखो, अभी जो है संतुलित डाइट लो। संतुलित डाइट इन द सेंस की जिनका यदि ओवरवेट है तो वो कार्बोहाइड्रेट वगैरह कम लो और वाटर वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करो। और जिनका वेट कम है, मान के चलो कम इन द सेंस ऐसा नहीं है कि उससे कम है, कुछ का चलो अंडरवेट भी रहता तो आप कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह वाले खाने ज़्यादा खाओ, पूरा डोज लो, मिल्क विल्क अपना लो प्रॉपर तरीका से, और लेकिन रनिंग वगैरह एक्सरसाइज डेली करो। तो ये देखो है कि इस बार आईटीबीपी जो है आपका इंडो टिबेटन बॉर्डर फोर्स जो है, पुलिस फोर्स, तो ये आपका है इस बार नोडल एजेंसी। तो ये आपका CAPF इतना शारीरिक मापदंड और शारीरिक दक्षता एवं चिकित्सा मापदंड परीक्षा हेतु ई प्रवेश पत्र, ये आपका जो कॉल लेटर है, ठीक है। तो ये अभ्यर्थी का ये प्रति है। तो आपका e admit card for physical standard test, physical efficiency test and medical test, ये कैंडिडेट्स कॉपी, ठीक है। तो इसमें आपका नेम रहेगा, जेंडर आपका है, रोल नंबर आपका है, कैटेगरी आपका है, डेट ऑफ बर्थ रहेगा, फादर्स नेम रहेगा, एड्रेस आपका रहेगा और यहाँ आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर रहेगा, ठीक है। फिर ये आपका सेंटर नेम है, जैसे इनका जो है C I S F S S G Noida, तो ये आपका जो है C I S F S S G Noida P O Surajpur, Gautam Buddh Nagar, Uttar Pradesh, pin code और टू जीरो, ये आपका सेंटर कॉन्टैक्ट। देखो इन केस आपको वहाँ पहुँचने में या कुछ और चीज़ों में प्रॉब्लम है तो वहाँ आप कांटेक्ट कर सकते हो। देखो आज के डेट में जो है एज ए ऑफिसर बनने जाते हो तो ऑफिसर वाले में आपको थोड़ा सा रहता है कि यस सही है, चीज़ें थोड़ा सा अच्छे तरीके से बिहेव करते हैं। अदरवाइज कांस्टेबल वगैरह का होता है तो थोड़ा सा अब बहुत ज़्यादा रस भी होता है, इसमें आपका रस भी नहीं रहता, ज़्यादा भीड़ भी नहीं रहता। देखो इनका जो है चौदह चार दो हज़ार इक्कीस को है, रिपोर्टिंग टाइम आपको सुबह सात बजे। देखो नॉर्मली क्या होता है, अभी जो मैं जब देखा था तो या अभी भी यही चीज़ें चल रहा, नॉर्मली आपको थ्री डेज लगते हैं। जब फर्स्ट टाइम मैं गया था तो एक तरह से उस समय फोर डेज का पीरियड था। उस एक जब फर्स्ट टाइम 2012 वाले में तो सिर्फ है कि उस दिन उन्होंने बस फिजिकल करा दिया। जो पहले जाओगे तो आपको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट ये करेंगे, जो आपका वजन वजन मापना है, हाइट वेट जो भी करना है, चेस्ट एक्सपेंशन, ये सब वो मेजरमेंट करेंगे। मेजरमेंट करने के बाद ही आपको जो है इन इवेंट्स जो होते हैं वो करवाते हैं। तो ये सात बजे सुबह रिपोर्टिंग टाइम होता है। आपको इट्स बेटर है कि टाइम पे पहुंचे। देखो प्रोसेस स्टार्ट होते होते आपको टाइम लगता है, बट एक तो जैसे देखो अप्रैल आ जाएगा तो अप्रैल में गर्मी का मौसम में सुबह जल्दी हो जाता है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये देखना है। अब आपको क्या-क्या ले जाना है ये जो डॉक्यूमेंट्स है, तो candidates must carry attested photocopy of class tenth certificate and three latest passport size photograph for PST PET followed by medical examination on the date और टाइम एंड वेन्यू इंडिकेटेड अबव। तो ये जो आपको है तो क्या है इसमें ले जाना है आपको, जो आपका अटेस्टेड फोटोकॉपी ऑफ टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है, तो क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट और थ्री लेटेस्ट फोटोग्राफ आपको। फिर आप देखो आप अपना सारा डॉक्यूमेंट, ये जो है टेंथ का जो फोटोकॉपी आप सर्टिफिकेट का है ये एज के लिए होता है, ठीक है, ये एज के लिए, बट आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रखो। ये भले ही टेंथ के बोले हैं लेकिन आपको पूरा अपना ले जाना है सारा, और जो कॉल लेटर। फिर candidate will deposit hard copy of DAF, जो डीएएफ आपके पास है along with relevant documents like proof of date of birth. देखो तो इसमें ये बोले हैं ना टेंथ के लिए, तो ये देखो टेंथ जो है डेट ऑफ बर्थ के लिए है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी ग्रेजुएशन, कास्ट यदि आप ओबीसी और या फिर आप कुछ और ये से S C S T whatsoever से बिलोंग करते हो तो वो। फिर civilian central government service employee, यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो या एक्स सर्विसमैन या फिर resident of Jammu and Kashmir, specific case जिनका है वो ले जाना है आपको। तो जहां भी आपका हो रहा है वहां आपको ले जाना है। It should be noted that the candidate will not be allowed to appear in PST, PET, MST without DAF. अब देखो एक कैंडिडेट थे, आप लोग में से कोई एक मैसेज किए थे कि उन्होंने डाउनलोड नहीं किया, सिर्फ प्रिंट प्रीव्यू डाउनलोड किया है। तो एटलीस्ट आप वो यूपीएससी को मैंने बोला था कि यूपीएससी से आप कांटेक्ट कर लो, क्योंकि आपका ड्यूटी ये होता है कि आपको डीएएफ वो डाउनलोड करके और उसे सबमिट करना, वहाँ आपको वो दिखाना होगा, ठीक है ना, कि यस हम जो है ये हमारे पास कॉल लेटर है, हम ये कैंडिडेट हैं। फिर आपका इंस्ट्रक्शंस है, तो जो है कि शारीरिक ये जो आपका जो कॉल लेटर है वो अस्थाई है या प्रोविजनल है। प्रोविजनल का मतलब होता है ना कि जैसे देखो जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सपोज है, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको है कि डीएएफ फिल होने के लास्ट डेट तक आपको suppose twenty fifth Feb twenty fifth Feb आपका डीएएफ फिल करने का लास्ट डेट था, तो उस डेट तक आपका जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप ग्रेजुएट हो। या फिर होता है कि सपोज आपने डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म नहीं किया, डिपार्टमेंट का कुछ प्रॉब्लम है, तो हो सकता है प्रोविजनल का मतलब है कि आप ये फाइनल उसको नहीं मानो, किसी भी मौके पर किसी भी इवेंट में देखा गया कि यस आप आ, कुछ क्राइटेरिया सेटिस्फाई नहीं कर रहे हो तो आपका लाइबल फॉर रिजेक्शन। फिर आपका है शारीरिक मापदंड या शारीरिक दक्षता एवं चिकित्सा मापदंड परीक्षा में भाग लेने हेतु आपका प्रवेश पत्र एवं विस्तृत जो आवेदन पत्र डीएएफ है साथ में लाना आवश्यक है, यानी कि जो ये लेटर मिला है वो और डीएएफ ये आपका आवश्यक है। फिर शारीरिक मापदंड और शारीरिक दक्षता एवं यानी PST, PET और MST जो है कि ये जिस सेंटर पे आपका दिया हुआ है ऑब्वियसली बात है ये ये आपको ऑलरेडी पता है। फिर आपका है कि अपना जो ये एक फोटो आईडी, ठीक है, तो जैसे ड्राइविंग लाइसेंस, मतदाता card, Aadhaar card, PAN card व कॉलेज द्वारा जारी जो भी कोई है उसको ओरिजिनल में लाना आवश्यक है। देखो ये कोशिश करो कि जो आपने जो एग्जाम जब दे रहे थे तो एक एग्जाम में आप फॉर्म फिल करते हो उस समय ही बोला जाता है कि ये एक कोई भी आपका पहचान पत्र को उसको अपलोड करना पड़ता है जिसका नंबर आपको देना होता है, तो इट्स बेटर है कि आप एक्स्ट्रा ले जाओ लेकिन वो वाला भी लेते जाओ। फिर नेक्स्ट आपका है शारीरिक मापदंड, शारीरिक दक्षता एवं चिकित्सा मापदंड परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को यह सलाह दी जाती है कि वो शारीरिक मापदंड, शारीरिक दक्षता एवं सम्मिलित होने से पहले यह सूचित सुनिश्चित कर लें कि आप जो हैं वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्वालिफाई करते हैं। तो जो बहुत सारे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कंडीशंस है, तो आप ये देख लें कि यस आप यदि एलिजिबल है तभी आप उसमें जाओ। जैसे बहुत एक कैंडिडेट का था इस बार कि वो रिटर्न क्वालिफाई कर गए लेकिन उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो ऐसे कैंडिडेट का, ऐसे हैं कैंडिडेट की मैसेज उनका आया था कि हम पास तो ये हो चुके हैं एग्जाम में, रिटर्न में पास हो चुके हैं लेकिन हमारा ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ। ऐसे हर बार होते हैं, कुछ कैंडिडेट होते हैं कि जिनका उन ड्यू डेट तक ये नहीं आता है रिजल्ट, तो उनका आ, कोई मतलब नहीं है। फिर आपका जो भी है ये मोबाइल वगैरह है, लैपटॉप, ये कीमती, देखो मोबाइल तो आज के डेट में सब ले जाते हैं, तो आप अपना बैग ले जाते हैं, ठीक है ना, तो उस बैग में आप रखें और जो एक्स्ट्रा कॉस्टली आइटम्स है बेटर है वो ना ले जाएं। फिर आपका जो है बाएं अंगूठा जो है लेफ्ट थंब आपका है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन लिया जाएगा। तो इट्स बेटर है कि वो है कि उसको साफ सुथरा रखना सुनिश्चित करें। देखो अब ये है कि हमेशा वो अपना वाटर बोतल आपके पास है, फिर आपके पास और सारी चीज़ें हैं, कपड़े हैं, तो वो वहाँ साफ कर लोगे, ये ठीक है। नेक्स्ट आपका जो है कि जो शामिल होने वाले जो कैंडिडेट हैं तो उनको एक्सपेंडिचर नहीं दिया जाएगा, जो कॉस्ट होता है वो रिइंबर्समेंट नहीं किया जाएगा और दो से तीन दिन तक आपको व्यवस्था करना। देखो अभी सिस्टम क्या हो रहा है कि जिस दिन आप जाते हो तो उस दिन आपका पहले PST हो गया, यानी कि आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो आपका वेट हाइट ये सब मेजर हो, उसके बाद आपको फिजिकल करा लेते हैं। तो जो चार इवेंट है, मेल के लिए चार इवेंट और फीमेल के लिए तीन इवेंट, तो वो जनरली जो होता है डिपेंडिंग ऑन आपको, आ, मैं दोनों बार देखा हूं तो करीब वो बारह बजे तक ऑलमोस्ट फिनिश हो जाता है, बारह बजे तक करीब वो फिनिश हो जाता है वो इवेंट, कभी बारह बजे कभी ग्यारह बजे। फिर उसी दिन आपके जो है ब्लड सैंपल वगैरह, यूरिन सैंपल वगैरह जो है कुछ कुछ जो है स्टार्ट उसी दिन से कर देंगे। तो कुछ ब्लड सैंपल वगैरह का रिपोर्ट आने में टाइम लगता है, यूरिन सैंपल वगैरह है उसका रिपोर्ट आने में टाइम लगता है, फिर हो सकता है एक्सरे वगैरह करवाने के लिए होता है, तो वो आपका उस दिन फिर जो आपका फिजिकल एक एक इवेंट का चेक कई डॉक्टर का होते हैं, तो ये एक एक डॉक्टर के पास आप जाओगे आपको वो चेक करेंगे। तो दो से तीन दिन तक आप अपना रहने के लिए, और वहाँ रहने के लिए वो सुविधा नहीं देते हैं, ऐसा नहीं है। देखो एसएसबी में बहुत लोग का आप लोग का होगा हैबिट की वो एसएसबी में उसी कैंपस में रखते हैं, यहाँ जो है आपको एसएसबी जैसा कैंपस में नहीं रखा जाता, यहाँ आपको अपना अरेंजमेंट करना होगा। फिर आपका जो है कि sports kit, sports kit basically क्या है ना, स्पोर्ट्स किट का वो जरूरत नहीं होता है। देखो एक गोला आपको जो shot put होता है वो उनके पास रहता ही है। स्पोर्ट्स किट का मतलब है कि आप अपने प्रॉपर जो स्पोर्ट्स शूज हैं, जूते हैं, फिर आप अपना लोअर वगैरह जो पहन करके दौड़ने में आप कंफर्टेबल फील करोगे, या तो फुल लोअर पहन करके या हाफ लोअर, जो जिसमें आपकी हैबिट है हाफ लोअर, और आप अपना जो भी है जैसे अंडरवियर, बनियान और अपना सारी चीजें अपना पहन करके प्रॉपर तरीका से ये जाएं। और इट्स बेटर है कि जैसे जाएं वहाँ तो कपड़े वगैरह अपना साफ ही पहन करके प्रॉपर जाएं। फिर आपका जो है कि जैसे ये फीमेल कैंडिडेट के लिए है, फीमेल कैंडिडेट के लिए है कि जो प्रेगनेंसी जो है वो अपात्रता माना जाएगा, यानी कि प्रेग्नेंट वीमेन जो है वो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो यदि मान के चलो अब सपोज करो कि आ, कुछ भी सिचुएशन है कि सपोज कोई प्रेग्नेंट बहुत कम टाइम के लिए है, सपोज अर्ली है, तो वो यदि छुपा लेते हैं जॉब के लिए तो ये बोल रहे हैं कि भाई ये अपना उनका जिम्मेदारी है। अदरवाइज ऑब्वियसली बात है कि आपको ये फॉर्म भरते वक्त भी आपको बता दिया गया था जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं कि यस जो प्रेगनेंसी है वो आपका डिस्क्वालिफिकेशन ये करवाएगा। फिर देखो ये वाला जो है उसको अपना रखें हमेशा। ये देखो आज के डेट में सॉफ्ट कॉपी आपके पास ऑलरेडी मेल में पड़ा हुआ ही है, ईमेल में पड़ा हुआ है, तो कोई इशू नहीं है। आपको हमेशा जैसे बोर्ड में भी आप जब इंटरव्यू वगैरह में भी जाते हैं, जिस समय एक तरह से आप जाते हैं तो उसको आप अपना रखें, ठीक है।
नेक्स्ट आपका जो भी है कि कोई भी जो एक इंडेमनिटी होता है कि indemnity in the sense bond, जैसे बहुत जगह आप जाते हो तो कोई भी चोट वगैरह लगती है या कोई दुर्घटना होती है तो उसके लिए आप जिम्मेदार हो। देखो बहुत बार ये होता है, कुछ हमारे एक फ्रेंड का ही यही सिचुएशन हो गया था कि वहाँ नहीं कुछ हुआ, लेकिन पहले ही रनिंग करने में एक्सीडेंट, चोट लग गया, पैर टूट गया। तो आप अभी जो भी रनिंग वगैरह कर रहे हैं प्लीज इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि ये बहुत इसमें कुछ नहीं किया जा सकता है कि आपका यदि कुछ भी पैर में चोट वगैरह, तो आप जो भी रनिंग भी करते हैं, जैसे long jump करते हैं तो long jump करते हैं तो उसको जो वो प्लॉट फील्ड हो उसमें ये करना, यानी कि जो ग्राउंड में भी वगैरह जो है वो उसको मिट्टी भुरभुरे की हुई है उस पर आपको कूदना है। फिर जैसे गोले वगैरह फेंकना है तो यदि जहां आपके आसपास है तो ठीक है, अदरवाइज जो भी है प्रैक्टिस आपको रनिंग वगैरह रनिंग वगैरह भी वगैरह भी प्रॉपर तरीका से देख करके करो जो भी है, अदरवाइज क्योंकि चोट कुछ भी या तो उस ड्यूरेशन में लगता है या फिर आपको पहले तो डबल जो नुकसान बहुत हो जाता है, ठीक है ना। फिर आपका जो भी है कि कोई भी मेडिसिन्स वगैरह ना लें, औषधि वगैरह, उसमें क्या होगा कि आपका जो भी है कोई भी ब्लड आपका टेस्ट किया जाता है, ठीक है, तो ब्लड टेस्ट किया जाता है, यूरिन टेस्ट किया जाता है, तो कोई भी आपका जो वैसे सब्सटेंस है वो आपके ब्लड और यूरिन में पाए गए तो आप डिस्क्वालीफाई किए जाओगे। तो ये मत करना। देखो जो अभी है ना कि अधिक से अधिक पानी पीना है, और आ, देखो जितना अधिक पानी पियोगे उतना अच्छा। और जब आपको यूरिन सैंपल दिया जाता है तो रेगुलर पानी पीते रहो। अभी से जो है मैं समझता हूँ एक तो गर्मी आ रहा है तो ऐसे भी पानी आपको ज़्यादा पीना है, और रनिंग वगैरह कर रहे हो एक्सरसाइज तो पानी। और जब आप यूरिन सैंपल देना तो आप बीच वाला देना, जैसे यूरिन के लिए आप दे रहे हो तो उसमें एक सीसी देंगे, एक छोटा सा बोतल देंगे, तो उसमें आपको तो देखो शुरू वाला नहीं देना, शुरू में थोड़ा यूरिनेशन कर लो, उसके बाद बीच वाला वो उसमें से आपको सैंपल देना है। ब्लड का तो खैर कोई इशू नहीं है, लेकिन आप जो भी है कोई ऐसा चीज ना ले, इससे बेटर है कि आप देखो ये ये इसमें जो है ना ऑफिसर वाले में बहुत कम है यार, three minute forty five second आपको मेल के लिए दिया रहा है, एट हंड्रेड मीटर के लिए, फीमेल के लिए four minute forty five second, तो ये बहुत सिंपल सा है। आपको long jump में सिर्फ सावधानी बरतने की जरूरत होती है, तो कोई ऐसा मेडिसिन वगैरह ये सब मत लेना, ठीक है। फिर आप अपना आज के डेट में एक्स्ट्रा क्या है कि फेस मास्क जरूर हर हाल में रखना, और पर्सनल हैंड सैनिटाइजर, सैनिटाइजर देखो मान के चलो नहीं भी रख पाते हो किसी कारण से, लेकिन आपको फेस मास्क ऑब्वियसली है जरूरी रखो। फिर आप अपना maintain appropriate distance between candidates will be mandatory. आप अपना जो भी देखो ऑफिसर वाले में ऐसे भी कम बुलाते हैं, वो जो होता है ना रिक्रूटमेंट जो होता है ना कि जो कांस्टेबल वगैरह का रिक्रूटमेंट होता है जैसे आर्मी वगैरह में तो पाँच हज़ार आठ हज़ार कैंडिडेट, उस ढंग से यहाँ सिचुएशन नहीं है। यहाँ वही कैंडिडेट जा रहे हैं जो रिटर्न क्वालिफाई हैं, और यो भी यूपीएससी जैसे प्रेस्टिजियस संस्था का आप रिटर्न क्वालिफाई हो तभी वहाँ जा रहे हो। तो ये सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह ये सारे चीज़ होते हैं जो भी अपना मेंटेन करके रखना है, और आप ऑलरेडी आप रखोगे उस चीज़ को करके, ठीक है। अब देखो जो भी आपके साथ अब टाइम बचा हुआ है, जिनको भी एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है, पॉजिटिव एटीट्यूड की सिर्फ long jump पे अधिक फोकस करो। जैसे फीमेल कैंडिडेट है तो उनको shot put की जरूरत नहीं है, long jump पर ज़्यादा फोकस करो। देखो एक ध्यान रखना कि यदि आप फास्ट रनिंग करते हो तो long jump ज़्यादा कर पाओगे। बस यही ध्यान रखना, मैं बार बार ये कहता हूँ कि यहाँ से यदि कूदना है यहाँ से, और आपको सपोज ये फीमेल के लिए आपका थ्री मीटर और मेल के लिए थ्री पॉइंट फाइव मीटर है, तो ये लाइन को टच नहीं करना। उसमें आपका रिकॉर्डिंग करते रहते हैं, आप ऐसा नहीं बोलोगे कि हम अच्छा से कूदे हैं तो वो रिकॉर्डिंग आपका रहता है यदि आपको कंफ्यूजन रहता। और इसमें long jump पे थ्री अटेम्प्ट्स दिया जाता है। देखो हंड्रेड मीटर में बस एक ही सावधानी रखना है कि पैर ना फंसे किसी से, पैर ना टेन टेन के ग्रुप में करवाएंगे तो आपका पैर कहीं से ना फंसे, किसी में ना फंस जाए, या फिर पैर में मोच टाइप का नहीं आ जाए कि वो 800 मीटर में आ, क्या करना है आपको, जो भी यदि जैसे कुछ कैंडिडेट हैं जो थ्री मिनट में भी कवर कवर करते हैं, क्योंकि पहले देखो 2005 6 7 में इस सब में ईयर जो था उसमें तीन मिनट ही देते थे, आज की डेट में तीन मिनट पैंतालीस सेकंड दे रहे हैं मेल के लिए, पहले तीन मिनट दे रहे थे, तो अब तीन मिनट पैंतालीस सेकंड में आप आराम से कर लोगे। कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको कि क्या है, बोले कि सर हम तीन मिनट में कवर कर ले रहे हैं, कोई बोल रहे हैं तीन मिनट पंद्रह सेकंड में, तो ऐसे हर बैच में होते हैं जो कुछ अच्छे धावक होते हैं, और बेसिकली स्टैंडर्ड जो देखा जाए तो तीन मिनट ही होना चाहिए, तीन मिनट पैंतालीस सेकंड ये तो देते हैं, ऑफिसर है इस वजह से ऑफिसर के रैंक में आप जा रहे हो। तो आप देखना हर बैच में दो गो तीन गो जो ऐसे रहते हैं, मान के चलो ना कि देखो सपोज तीस लोगों को बुलाए तो जो हंड्रेड मीटर है वो उसमें दस दस का करवाएंगे, और सपोज तीस में से मान के चलो पांच फेल हो गए या एक दो को आए ही नहीं, तो बाकी आठ हंड्रेड एट हंड्रेड मीटर जो है आठ सौ मीटर में है उसमें सबको एक साथ करवाते हैं जितने भी, क्योंकि कम ही को बैच में बुलाते ही हैं हर डे, तो एक साथ बुलाते हैं। तो आपको हर बैच में जो भी है, मान लीजिए पच्चीस दौड़ रहे हैं या बीस दौड़ रहे हैं, तो उसमें तीन चार जो होंगे वो बहुत अच्छे रनिंग करते हैं। तो आप देखो एक तो ध्यान रखना है, मोटिवेशन जो होता है ना सामने डायरेक्ट जो मोटिवेशन होता है कि यस हमारे जॉब के लिए बात है, गैजेटेड ऑफिसर की बात है, तो आप उसको जो फास्ट रनर है उसको देख करके ये दौड़ना है, ठीक है। और जो भी कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे या फिर इस टेलीग्राम नंबर पे संपर्क करना, और अपना जो भी कॉन्फिडेंस प्रॉपर बरकरार रखो। और हमने ऑलरेडी आपको बताया कि इंटरव्यू, मॉक इंटरव्यू वाला जो इंटरव्यू का प्रिपरेशन जो चल रहा है, तो ठीक है, अभी जिनको भी जो ज्वाइन करना चाहते हो वो कर सकते हो, बाद में ज्वाइन करना है बाद में कर सकते हो, सिर्फ मॉक देना है वो कर सकते हो। व्हाटसोएवर क्वेश्चन क्यूरी है वो आप हमें बताना। लेकिन अब आपका आ गया है, डेट आ गया है, तो अब आप पूरे ईमानदारी से पूरे तरीके से लगो। देखो जिनका ओवरवेट है, ओवरवेट यार रनिंग से सबसे कम होता है। रनिंग अभी भी आपके पास जितना टाइम है, ऑब्वियसली बात है, आपको पता है कि कितना आपके पास ओवरवेट है। देखो तीन चार किलो तक चलता है, क्योंकि वो आपका ट्रेनिंग में भी आराम से इनफैक्ट सबका कम होता है, सबका कम होता है। हाँ कुछ एक्सेप्शनल होते हैं जो अंडर वेट हैं तो उनका बढ़ भी जाता है, लेकिन जो 90% प्लस जो होते हैं कैंडिडेट ट्रेनिंग में उनका जो वेट है कम ही होता है। तो यदि जिनका तीन चार के जी है ज़्यादा तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, जिनका दस के जी, पाँच के जी, आठ के जी है तो वो रनिंग स्टार्ट रखो, पानी पियो, रनिंग करो, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह कम लो। लेकिन जिनका स्टैंडर्ड वेट है तो वो आप अपना कंप्लीट डाइट लेते रहो, ठीक है। और पानी अधिक से अधिक, पानी तो सबको पीना है, चाहे आप अंडर वेट हो, ओवर वेट हो, स्टैंडर्ड वेट में हो, पानी सबको पीना है, ठीक है।
तो जैसा कुछ भी होता है आप बताना। Okay, thank you.